केंद्र सरकार की तरफ से बहुत समय पहले Congress के शासन में एक योजना चलाई गई, Mid Day Meal की योजना। और mid Day Meal की योजना के पीछे उद्देश्य तो बड़ा पवित्र था, लेकिन सरकारी अधिकारियों और कर्मचारियों ने और सरकार में बैठे हुए लोगों ने जिस तरह से इस योजना का भट्टा बिठाया है वो सबके सामने है। Mid Day Meal इसलिए था कि गरीब समाज के जो लोग हैं, जो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाते क्योंकि रोजगार नहीं है, उन्हें रोटी नहीं दे पाते, तो पढ़ाना तो बहुत दूर की बात है। इसीलिए यह व्यवस्था बनाई गई थी कि बच्चे अगर स्कूल में आएंगे तो वहीं पर उन गरीब बच्चों के लिए mid Day Meal की व्यवस्था की जाए, यानी दोपहर के भोजन की व्यवस्था की जाए। और भोजन अगर है तो एक इंसान के नाते जो भोजन होना चाहिए और जिसकी व्यवस्था सरकार करे तो ठीक ठाक भोजन होना चाहिए। लेकिन आज की तारीख में आप देख रहे हैं, जहां से भी जगह जगह आपको रिपोर्ट मिल जाएंगी, न्यूज़ में आपको सुनने को मिल जाएगा कि Mid Day Meal में कहीं छिपकली मिली, कहीं कॉकरोच मिला, कहीं कुछ कहीं कुछ, और उसका स्तर उस खाने का इतना गिरा हुआ है कि उसे ढंग से जानवर नहीं खाते, इंसान की तो बात दूसरी है। या ये सिर्फ इसीलिए है कि जो गरीब समाज के लोग हैं, शोषित पीड़ित समाज के जो लोग हैं, उनके जो बच्चे हैं, उनको सिर्फ वहीं तक रखने के लिए कि इनको इससे ज्यादा देना नहीं है, और उनकी स्थिति सुधारने के बजाय उनको भिखारी बनाने के लिए ये सब किया गया है। सरकार क्या इसीलिए कर रही है? तो जो योजना बहुत अच्छी तरह से चलाई गई थी, जिसका उद्देश्य बड़ा अच्छा था कि इसके बहाने बच्चे आएंगे, उनको पढ़ाया जाएगा और उनके भोजन की भी व्यवस्था की जाएगी, आज की तारीख में उस योजना का भट्टा खुद सरकार ने ही बैठा दिया और बहुत बड़ा, बहुत ही घटिया खाना बच्चों को दिया जाता है। न ही खाने की कोई व्यवस्था ढंग से की जाती है, न ही कोई उसकी सुपरविजन उसका ढंग से किया जाता है। और इसके साथ साथ एक और चीज बड़ी दुखद है जिसे मैं यहीं पे कहना चाहूंगा, Mid Day Meal से जुड़ी हुई जो उस mid Day Meal को बनाने वाली महिलाएं हैं, उनके जो उन्हें मानदेय दिया जाता है, जो उन्हें वेतन दिया जाता है या जो उन्हें मेहनताना दिया जाता है, वो भीख से भी बदतर है। केवल एक हजार रुपए per month mid day meal बनाने वाली महिलाओं को दिया जाता है। जरा सोचेंगे कि चार घंटे कम से कम उस खाने को बनाने में और उसके बर्तनों को धोने वगैरह इत्यादि सारे काम में लगते हैं, तो उस एक हजार रुपए महीने में क्या होता है आज के समय में? मैंने बार बार कहा है, फिर इस बात को कहता हूं कि जहां प्याज पचास रुपए से किलो कम नहीं है, जहां टमाटर पचास रुपए से अस्सी रुपए किलो तक बिक गया, आलू भी दो एक साल डेढ़ साल पहले पचास रुपए किलो तक बिक गया, उन हालात में एक हजार रुपए महीना, आज भी भिखारी को भी अगर आप दे दो एक हजार रुपए महीने से कितना हो गया? मात्र तीन सौ रुपए पर डे के हिसाब से हो गया, तो नहीं, तीन सौ रुपए दस दिन के हो गए, मतलब सिर्फ तीस रुपए आप दे रहे हैं। तीस से बत्तीस रुपए या तैंतीस रुपए मान लिया जाए, वो एक दिन के खाना बनाने के दे रहे हैं। कम से कम एक व्यक्ति को न्यूनतम मजदूरी तो दो यार, कम से कम, ताकि वो सही तरीके से वो काम कर सके। जहां भी जिसकी मेहनत का उसे सही मेहनताना नहीं मिलेगा वहीं गड़बड़ी होगी, और फिर गड़बड़ी ऊपर से लेकर नीचे तक लगातार चलती रहती है, और योजना जो भले के लिए बनाई जाती है वो योजना अभिशाप बन जाती है। और आज की तारीख में मैं सीधा सीधा कहूं, मेरे विचार में तो ये mid Day Meal की योजना जो है वो गरीब समाज के बच्चों को भिखारी बनाने की, उनके स्वाभिमान को खत्म करने की योजना बन गई है। तो इस योजना पर अगर ध्यान नहीं दिया गया तो जो आज की तारीख में अभिशाप बनी हुई है, कल और भी बदतर हालत इसकी होगी। और स, जो सरकार से मेरा निवेदन है कि जो महिलाएं जिनको केवल एक हजार रुपए महीना दिया जाता है खाना बनाने के लिए, उनकी ओर सोचे और कम से कम पांच हजार रुपए महीने उनकी भी वेतन किया जाए, ताकि अच्छा खाना बन सके, सही काम हो सके और सही भोजन बच्चों को मिल सके।